तो बच्चो आज जो स्टोरी है हम लोग पढ़ेंगे वो है आपके लिटरेचर बुक की चैप्टर नमबर टू दा वाइट एलिफेंट ठीक है तो पहले हम लोगो रीड करेंगे और रीडिंग के साथ साथ हम लोग इसका जो मिनिंग है वो भी समझते जाएंगे पूरी स्ट हमाले माउंटेंज बहुत समय पहले एलिफेंट का एक जुन्ड हर्ड मतलब हर्ड आफ एलिफेंट का मतलब होता है हाथियों का जुन्ड वो एक जंगल के नस्दीक एक फॉरेस्ट में यो हमारा हमाले माउंटेंज है उसके नस्दीक एक फॉरेस्ट में एक जंगल में रह था एक खांथियों का जुन्द। The finest elephant in the tribe was a rare white animal और उन जो elephant का जुन्द था उसमें सबसे rarest यानि जो बहुत मुश्किल से दिखे है बहुत मुश्किल से मिले वो जो animal था वो था white animal यानि white elephant Unfortunately यानि दुर्भाग गेवर्स The mother of this elephant was old and blind लेकिन ये जो white elephant है उसके जो मा है वो old है यानि काफी बूढ़ी है और साथ ही साथ में अंधी भी है ब्लाइंड भी है ठीक है Although her son gathered sweet wild fruits for her Every day he was often angry to find that the other elephants had stolen his mother's food बिचारा ये जो बच्चा है white elephant वो अपनी मा के लिए हर दिन जंगल से fruits लेकर के आता है हर दिन कि मेरी मा तो अंधी है कैसे खाने जाएगी तो अपनी मा के लिए वो fruits लेकर के हर दिन आता है मिठे मिठे fruits जंगली fruits जो भी होते हैं लेकर के आता है लेकिन उसको बहुत गुसा आता है यह देख करके कि जो दूसरे एनिमल्स या दूसरे ऐलिफेंट होते हैं वो उसके सामने से फ्रूट्स चोरी करके ले जाते हैं कैसे और क्यों ले जाते हैं चोरी करके उसका कारण है वो चोरी करके इसलिए ले जाते हैं क्योंकि उसकी मा जो है वो क्या है अंधी है वो देख नहीं सकती है बोड़ी भी है साथ में तो चुपके से आ करके चोरी करके ले करके चले जाते हैं ये लोग तो इसके चलते जो है हमारा white elephant जो है वो बहुत ज़्यादा नराज हो जाता है और कहता है mother he said it would be better if you and I were to go and leave alone in a distant cave I have discovered कहता है maa मैंने एक cave मैंने एक गुफा discover की है जो जंगल के एकदम दूर में है क्यों न हम लोग वहाँ चले हम लोग के लिए यही अच्छा होगा कि हम लोग जो हैं वहाँ चले और वहाँ चल करके रहें अकेले दूर सुदूर में जा करके रहें ताकि कोई भी तुम्हारे fruits क को चोरी ना करे मुझे बहुत गुसा आता है यह सब कुछ देख करके ठीक है तो अपने maa को suggestion देता है कि हम लोग चलते हैं कहीं दूसरे जंगल में दूर ठीक है तो यह mother elephant जो है वो agree हो जाती है और बहुत समय के लिए for a time वो कुछ समय के लिए वो लोग दोनों जाके happily खुशी खुशी से वहां रहने लगते हैं दूर में लेकिन एक दिन की बात है एक दिन क्या होता है उसे एक आवाज सुनाई देती है ठीक है they heard loud cries coming from the great forest जंगल से एक आवाज सुनाई देती है that is the voice of a man in distress यहां distress का मतलब होता है danger में अगर कोई रहता है खत्रे में तो उसे distress कहते हैं तो that is the voice of a man in distress तो वो voice किसकी थी man की थी यानि कोई आदमी जो है वो खत्रे में है और उसकी आवाज जो है वो आ रही है say the white elephant I must go and see if I can help him मुझे जाना चाहिए और देखना चाहिए क्या मैं जाकर के उसकी मदद कर सकता हूँ ठीक है ऐसा कहता है कौन the white elephant do not go my son said his mother उसकी मम्मी जो रहती है जो old और blind elephant है जो white elephant की मा है वो कहती है don't go my son वहाँ नहीं जाओ मेरे बेटे I am old and blind but I know the ways of human beings toward us मैं बूठी हूँ और blind जरूर हूँ लेकिन मुझे बहुत अच्छे से पता है human beings जो होते हैं उनका nature हमारे तरफ क्या है मतलब हमें वो क्या समझते हैं हमारे साथ कैसा behave करते हैं ये मुझे बहुत अच्छे से पता है your goodness will be rewarded by treachery ये बहुत बड़ी बात है देखो your goodness will be rewarded by treachery मतलब आपका जो goodness है यानि आप जो उसके लिए अच्छा काम करोगे बहुत अच्छा बन जाओगे अच्छा काम करके लेकिन उस अच्छे काम के बतले आपको क्या मिलेगा एक act मिलेगा ऐसा जो की बहुत ही बुरा होगा यानि betrayal यानि उस अच्छे काम के बतले वो लोग आपको तंग कर देंगे परिशान कर देंगे आपको reward नहीं मिलेगा आपको punishment मिलेगी उसके बतले ये कौन कहता है old और blind elephant अपने white elephant अपने बच्चे से कि मत जाओ बेटा वहाँ पे वो लोग बहुत ही खराब होते हैं हमारे अच्छे चीजों के बदले वो लोग हमें punish कर देते हैं लेकिन वह white elephant जो था वो बिल्कुल भी नहीं सह पाया किसी आवाज को जो कि travel में है यानि कोई भी distress में अगर आवाज लगाता है तो उस white elephant के हिसाब से हमें चले जाना चाहिए और फिर वो दोड़ते भागते उस आवाज की तरब चला गया जिस direction से जिस दिसा से आवाज आ रही थी लेक की तरब जील की तरब और वहाँ जाने के बाद वो क्या देखा वहाँ पे एक man है जो की एक forester था है ना forester जो जंगल में रहते हैं जंगल की देखा करते हैं वो तो वो वहाँ पे जाता है और क्या देखता है यह वहाँ पे एक forester है जो की फसा हुआ है don't fear me stranger he said tell me how I can help you देखो stranger stranger से कहता है कि डरने के जोरत नहीं है और मुझे भी तुम मर डराओ tell me how I can help you मुझे बताओ मैं तुम्हारी मदद कैसे कर सकता हूँ the forester told the white elephant that he had been lost for seven days and nights and could not find his way back to Benares where he lived the forester जो है वो बताता है white elephant से कि वो अपना रास्ता भूल गया है और साथ दिनों से वो साथ दिन और रात से वो यहीं पर है गुम हो गया है और उसे पता नहीं चल रहा है कि उसका रास्ता कहां है बनारस जाने का क्योंकि वो बनारस का निवासी है वो बनारस में रहता है ठीक है देखो तो forester बताता है कि मैं बनारस का रहने वाला हूँ और मैं साथ दिनों और साथ दिनों और रात से यहां पर भटक गया हूँ तो कहता है white elephant जो है वो कहता है ओ कोई बात नहीं मेरे पीट पे बैठ जाओ मैं तुम्हें तुम्हेरे घर छोड़ाऊंगा तो वो elephant जल्दी से उसे अपने पीट पे बैठाता है और वो पूरे जंगल से होके हुए रास्ते से होते हुए उसे country के तरफ उसकी यानि बनारस के तरफ ले जाता है और out skirt, out skirt मतलब जो बाहरी area होता है जो मतलब क्या कह सकता है उसको border area होता है जहां पे जंगल और मतलब city जो है सहर वो start होते है उस area पे दे जाके उसे छोड़ देता है ठीक है यानि उसकी help उसने white elephant ने कर दी जो साथ दिन से forester गुम था इतर उतर उसकी help कर दी the forester was a greedy and cunning man लेकिन forester जो था वो बहुत ही greedy था लालची था साथ ही साथ cunning भी था धूर्त भी था ठीक है he knew that the king's favorite elephant had died उसे पता था कि जो हमारे राजा है राजा का जो सबसे चहेता हाथी था राजा ने हाथी रखा था एक बहुत ही प्यार करते थे उससे वो हाथी अब मर चुका है died मर गया है the king would reward me richly thought the man अगर मैं इस हाथी को पकड़ के ले जाऊ if I capture this fine animal for him he straightways ask for a royal audience तो मज़ा आ जाएगा राजा का तो हाथी मर चुका है और राजा को मैं अगर इतना सुन्दर white elephant दूंगा ले जा करके तो राजा मुझे definitely क्या करेंगे reward करेंगे मुझे बहुत कुछ देंगे और फिर मैं बहुत ही अमीर बन जाऊंगा सोचिए उस white elephant ने इसकी इतनी मदद की उस बच्चे ने लेकिन ये धूरत आदमी अपने लालच के कारण देखिए क्या कर रहा है देखे और जब राजा को जाकर करके ये बताता है कि white elephant ऐसा था देखने में वैसा था उसके बारे में describe करता है तो राजा बहुत ही जादा खुश होता है I would love to possess such a fine creature और कहता है और वाह वैसा हाथी वैसा creature को वैसा जीव को मैं रखना चाहूंगा कास मेरे पास वैसा जीव रहता Go back to the forest with a band of my most skillful trainers and if they succeed in capturing this rare elephant you shall be well rewarded जाओ जा करके मेरे जितने भी skillful trainers हैं यानि जिसको बहुत अच्छी मतलब skill मिली हुई है कला जिनको बहुत जादा है जानबर को पकड़ने की उन सभी अच्छे अच्छे लोगों को ले करके जाओ जानबर को पकड़के ले आओ उस white elephant को पकड़के ले आओ मेरे पास और अगर तुम लोग success हो गए लाने में उसको पकड़के तो मैं तुम्हें reward दूँगा राजा ऐसा कहता है उससे और forester तो पहले ही लालची था वो और लालच करता है उसे बड़ा बड़ा मज़ा आता है लालच करने में आप तो मुझे reward मिलेगा सोचते रहता है ठीक है देन देखे कितना सैतान है जब वो उसके पीट पे बैट करके आ रहा था जब हाथी उसे छोड़ने के लिए आ रही थी उस समय ही इसने अपना प्लान कर लिया था और सारे रास्ते को ध्यान से उसके पीट पे बैट करके देख लिया था कि कहां कहां से ले करके मुझे हाथी जा रहा है बाद में मैं इसे फिर पकड़ने के लिए आऊँगा तो सारे रास्तों को उसने अच्छे से नोटीस कर लिया था और जिस लेक के पास ये जूट का चिला रहा था फसा हुआ था वहाँ पे वाइट एलिफेंट ने अपनी मम्मी के लिए नरम नरम पत्तियां जमा करके रखी थी बैंबू ट्रीस के यानि बास के कि मैं अपने मम्मी के लिए साम में ले जाओंगा और साम को मेरी मम्मी खाएगी उसे तो वहाँ तक वो उस जगे से पहुँच गया क्योंकि उसने सब नोटिस कर लिया था तो अपने बाकी सैनिकों को ले करके उस जगा पे उस जील के पास वो धूर्त वैक्ती फोरेस्टर पहुँच चुका है जैसे ही उस एलिफेंट ने देखा फोरेस्टर को अपने बहुत सारे सैनिकों के साथ वो समझ गया कि he knew he had been betrayed कि अब उसे ये लोग पकड लेंगे अब इसे ट्रैप किया जाएगा और मुझे पकड के ले जाएगे और मेरी मम्मी के बाद सही हो गई मैंने जो goodness किया था जो अच्छा काम किया इसे विचारे को छोड़के आया था सोचा था ये फस गया है यहाँ पे तो ये तो धुर्त निकला और सही कहती थी मेरी मम्मी की human beings की मदद करने का मतलब है वो लोग तुम्हें punish करेंगे और आज मैं punish होने वाला हूं ठीक है तो आती है भाई पकड़ने की कलावाजी उन लोगों ने उसे पकड़ लिया वो एक विजय के जैसा यानि जैसे उन्होंने किसी चीज पे जीत हांसिल कर ली हो उस तरीके से उस हाथी को पकड़के वो लोग बनारस पहुंच जाते हैं ठीक है the poor mother elephant waiting for her son to return felt certain that he had been captured the poor mother elephant जो क्या है रहती है वो वेट करते रहती है अपने बच्चे का लेकिन उसे कभी-कभी ये तो surety थी ये वो समझ चुकी थी कि मेरा जो बच्चा है वो पकड़ा चुका है उसे किसी ने capture कर लिया है उस धूरत आदमी ने जिसकी मदद की थी मेरे बच्चे ने उसको उस लोगों ने उसे पकड़ लिया है mother समझ चुकी थी मा होती है सब को जानती है what shall I do without him she cried who will bring me food and lead me to the lotus lake for water अब मैं उसके बिना क्या करूंगी मैं अब क्या करूंगी कौन मुझे खाना पानी लेकर के आएगा और मुझे lotus lake की तरब कौन ले जाएगा नहाने के लिए और पानी पिलाने के लिए अब मैं तो बरबाद हो गई मैं क्या करूंगी मेरा विचारा बच्चा को पकड़ के ले गया है ना बिलक रही है रो रही है विचारी वहां थी हतनी the heart of her son was equally heavy और उसी तरीके से जैसे यहां मा परशान थी उसी तरीके से वहां white elephant बेटा जो था वो भी बहुत परशान था what will she do without me he thought if only I had listened to her advice अब मेरी मा बिचारी क्या करेगी मुझे उसकी advice मान लेनी चाहिए थी मेरी मान ने जो advice दी थी मुझे कि मत जाओ बेटा तुम उन लोगों की मदद करने वो लोग सैतान होते हैं कास मैं अपनी मा की बात सुन लेता अब वो मेरे बिना क्या करेगी उसे खाना पिना कौन देगा यानि वहां उसकी मा परशान है और यहां white elephant भी अपनी मा के लिए परशान है दोनों के जो hurt हैं equally heavy यानि दोनों के hurt जो हैं रिद है वो करुणा से भरे हुए हैं ठीक है इन पाइट आफ इस अनहापी लूग देखेंट फांट फेवर विद देखेंग फेवर विद देखेंग वो डेक्लियर ही वोड़ राइड अन अधर अनिमल देखेंट इस अनहापी लूग वो अपने अनहापी लूग यानि जो दासींता थी उसमें अपने मम्मी के प्रती वो जो सोच रही थी देखेंग फांड फेवर विद देखेंग लेकिन उसने पाया कि कि जो था वो उसका फेवर कर रहा था ठीक है वो डिकलियर करता है कि वो अधर एनिमल पे राइट करेगा दूसरे एनिमल पे चड़ेगा और उसके जो एलिफेंट जो पकड़के लाया था उसके लिए एकदम बहुत अच्छे से उसके स्टेबल को जहां पे हाथी को रखा जाता है उसको सजा दिया गया था और फिर किंग जो है उस पे चड़के पूरे सिटी में घुमेगा ठीक है तो ट्रेनर्स आते हैं राजा के पास और कहते है यह हमारा जो वाइट एलिफेंट जिसे पकड़ के लाया है यह तो कुछ खाही नहीं रहा है और बिमार सा पड़ गया है और जो किंग जो था वो हरिडली यानि दौड़ती हुए जाता है स्टेबल में जहां पे हाथी को रखा गया था और देखता है कि जो हमारा हाथी जो है वो डिस्पेर है डिस्पेर का मतलब जिसमें कोई आसा ना हो ठीक है मतलब loss of hope यानि कोई भी आसा ना हो एकदम निरासा निरास हो करके वो बैठा हुआ है राजा कहता है good animal how you have changed यह तुम change कैसे हो गए why do you refuse to eat anything you wish will be granted to you तुम क्यों नहीं खाना चाहरे है कुछ भी तुम जो भी खाना चाहोगे वो तुमें मिल जाएगा हम तुमें grant करेंगे वो तुमें provide करेंगे तुम मिजाज से एकदम मजे सा खाना है ना खुब खुश हो करके खाना all I desire is to return to my blind mother in the forest for while she is alone and starving how can I eat तो कहता है मतलब बहुत उदास होकर के sorrow से भरा हुआ यह जो हाथी का बच्चा है white elephant वो mournfully कहता है answer the white elephant कि राजा मुझे return जाना है मेरी मा के पास जो मेरी अंधी मा है वहाँ पे she is alone वो alone है अकेले है भूखी है starving भूख से मर रही होगी how can I eat मैं कैसे खा सकता हूँ जब मेरी मा वहाँ भूखे मर रही है अकेले है तो मैं यहाँ खाना कैसे खा सकता हूँ राजा है एकदम उदास होकर के राजा से कहता है now the king was a good king and although he badly wanted the elephant for himself he said at once noble animal your goodness puts mankind to shame I give you your freedom to return to your mother at once राजा जबकि बहुत अच्छा इंसान था दिल का बहुत अच्छा था और जबकि राजा उस हाथी को बहुत ही ज़्यादा चाहता था वो चाहता था कि वो हाथी उसके पास ही रहे लेकिन फिर भी एक बार में राजा उसकी बात सुनके कहता है कि noble animal यानि तुम बहुत अच्छे जानबर हो और your goodness puts mankind to shame और तुम्हारी अच्छाई हम इंसानों को सर्म महसूस करा दी है यानि तुमने जो अच्छाई की और उसके प्रती तुम्हें पकड़के यहां लेकर के आए हैं सब भी लोग यह सोच करके हम लोगों को बहुत शर्म महसूस हो रही है हम लोग आज सर्मिंदा हैं बहुत जादा I give you your freedom मैं तुम्हें तुम्हारी सौतंजरता देता हूँ freedom देता हूँ तुम अपनी मम्मी के बास written एक बार में अभी तुरंद चले जाओगे ठीक है the elephant thanked the king with a loud thumpting thumpting तो जो elephant है वो बहुत जादा खुस होता है और फिर वो बताता है कहता है thank करता है अपने सूर को उठा करके सूर से कुछ आवाज निकालता है trumpeting आवाज कुछ होती ही वो निकालता है अपनी तरह की आवाज जो हाथ ही निकालते हैं और उसके बाद वो city को छोड़ करके forest की तरफ वापस चले जाता है when he reached the cave जब वो cave गुफा में पहुंचता है he found to his joy that his mother was still alive और वो बहुत खुस होता है देख करके गुफा में जा करके कि उसकी मम्मी जो है वो अभी भी जीवित है कुछ नहीं हुआ है उसकी मा को my son she said when he told her his story जब अपना story बताता है अपनी मा को तो वो कहती है मेरे बेटे ये क्या हो गया तुमारे साथ you should have listened to me human beings have always brought harm to our race तुमें मेरी बात सुननी चाहिए थी बेटे human beings जो होते हैं हमेशा हम animals लोगों को नुकसान पहुचाते हैं हमें पनीस करते हैं भले ही तुम उनके लिए कुछ भी कर दो लेकिन वो तुम्हान तुम्हें परिशान करेंगे not all of them mother he said temptingly वो कहता है कि नहीं मम्मी ऐसा नहीं है और वो कैसे कहता है temptingly यानि बहुत ज़्यादा उत्साहित हो करके कहता है कि नहीं मम्मी ऐसी बात नहीं है सारे लोग बुरे नहीं होते है the king is nobel and generous और I should still be in captivity यानि अभी भी में बंदी बने रहता imprisonment यानि में अभी भी वहाँ पे बंदी बने रहता और मुझे बंदी बना के लोग रखे रहते लेकिन क्योंकि राजा एक अच्छा इंसान था तो उसने मुझे छोड़ दिया तो इसलिए मम्मी सारे इंसान को एक जैसा सोचना गलत बात है राजा है अच्छा इंसान forester धूर्ट था लेकिन राजा अच्छा है तो सारे लोग एक जैसे नहीं होते है अरे मम्मी छोड़ो वो जो धूर्ट था धूर्ट की बात को भूल जाओ छोड़ो और सिर्फ राजा की अच्छाई को सोचो तो कितना अच्छा लगता है राजा का गुड़नेस मेरे गुड़नेस के बरावर है मैंने जो गुड़नेस किया उन लोगों के लिए जो भी अच्छा किया और राजा ने भी मेरे साथ अच्छा किया तो सारे लोग जो होते हैं